अंबाला की सेंट्रल जेल में बंद महीला बंदी को चार दिन पहले गोली लग गए थी, जिसको लेकर अभी तक पुलिस किसी नतीजे पर नहीं पहुच सकी है, कि गोली किस ने चलाई, किस हतियार से चलाई और कहां से चलाई, या क्यों चलाई, यह सब सवाल पुलिस के आज डीजीपी जेल अकील मुहमद अम्बाला सेंट्रल जेल पहुचे और मौकी का निरिक्षन किया डीजीपी ने अस्पदाल से महिला बंदी को बुलवाया और पूश्टाश कर कोली चलने का सीन भी रीक्रियेट करवाया उन्होंने कहा मामले में अभी कुछ भी कहना जल्ल पहुचेगी यह मामला अंट्रेस नहीं रहेगा कि कई चीजें थी जिससे रेलेटेड में आया था तो मुझे थोड़े दिन हो गए थे यहां आये हुए तो मेरे ख्याल से आठ नो महीने शायद हो गए थे आठ नो महीने के बाद मैं आ जा रहा था तो नॉर्मली मैं सभी जेलों का इंस्पेक्शन करता रहता हूं देखता रहता हूं तो इसमें भी आया काफी चीजें इसमें देखी कुछ जो इंप्रूव्मेंट के लिए मैंने ओडर भी किये है कि कुछ एक बिल्डिंग है जैसे रिपेर मांग रही हैं कुछ फैक्टरी से रिलिटेट काम हैं कुछ कैदियों की जो रिक्वेस्ट थी वो भी तो सभी के ऊपर जो लौ रूल जो परमिट कर रहा है उसके हिसाब से करवाई करेंगे हैं इसके साथ ही एक यहां कुछ दिन पहले एक इंसिडेंट हुआ उसके बारे में भी मैंने मीटिंग की और डिटेल में देखा और सभी संबंदित अधिकारी हैं जैसे एसाइटी के लोग हो गए डॉक्टर्स हैं और साथ में हमारे जो स्पेशलिस्ट हैं तो सभी के साथ डिसकेशन किया है और मैंना यह कहा है कि जितने भी एंगल हो सकते हैं इस इशू को हरे एक एंगल से देखा जाए कि एंगल से मेरा मतलब है कि अगर कोई मिश्चीफ अंदर से है किसी कैदी से मिश्चीफ है उसको देखा जाए चाहे कैदी वो अंडर ट्राइल है या मानलिया कि जो जिसको कहते हैं कि प्रिजनर है, या फिर चाहिए वो लेडी है, चाहिए वो जहन्स सारे एंगल से देखो, कोई जेल स्टाफ की तरफ से कोई मिचीफ है, उसे भी देखो, कोई एकसीडेंट की अगर पोसिभीलिटी कहीं से दिख रहे है, तो एक्सिडेंट की देखो अगर जेल के कुछ संत्री से अगर कहीं कुछ हुआ है तो उसको चेक करो पूरा और अगर जेल के बाहर से दिखाई देता है तो वो तो प्राइमरी ली इसमें जो काम जो मैंने ड्यूटी लगाई है जो हमारे जो इस्पेशलिस्ट है उनको कहा है कि जो बुलेट है बुलेट के उपर आप कंसंट्रेट करो जिस किस वेपन से फायर हुआ है या हो सकता है उस वेपन पर कंसंट्रेट करो और जो वूंड है जो चोट है जिस लेडी से उसके उपर कंसंट्रेट करो वो क्या कहती है तो आज काफी हद तक रिकंस्ट्रक्ट कर के देखा है और मैं समस्ता हूं कि शायद ये दो हफ़ते के अंदर जो हमारे specialist हैं सारा दे देंगे मैंने ये भी order कर दिया है कि जितने भी weapons हैं यहां जो long range weapons हैं सारे को सारे long range weapons को चेक कर दो क्योंकि हमारे सबसे important बात ही है कि यहां पर bullet मिल गई है तो जैसे ही अगर bullet मिल जाती है तो हमारे हाथ बहुत मजबूत हो जाती है तो वो bullet जो है वो match हो जाएगी अगर किसी weapon से अगर जो jail के अगर किसी weapon से fire हुआ है चाए deliberate fire है चाए accidental fire है उसमें मैच हो जाएगा इसके लावा मैंने यह भी order किया है कि S.P. साब को भी jail प्रशासन को भी और साथ में हमारे specialist को भी कम्प्लीट jail को इस angle से भी check कर लो कि कहीं पर कोई किसी और तरीके का weapon तो नहीं यह भी किया है कि जो bullet आई है वो bullet जिस weapon की है तो जहां से वो fire होता है तो उसकी speed क्या होती है और probable speed जब वो चोट लगी है लेडी के जब पैर में पहुची है तो उस time पर क्या उसकी speed या velocity जिसको कहते हैं क्या रही होगी angle क्या रहा होगा अभी तक जो हमने MLR देखी है और उसके हिसाब से जो समझ में आया है तो नजदीक से नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि उसमें कोई powder नहीं है किसी तरह का sinjin कहते हैं हम लोग उसको तो उसमें MLR के हिसाब से नजदीक से कुछ नहीं है तो जो भी है कुछ दूरी से है वो कितनी दूरी है वो उससे ascertain करेंगे लो और ascertain करके मैं समझता हूँ कि दो हफ़ते जो मैंने इना time दिया है मैंने एक ही हफ़ता कहा लेकिन शायद एने एक हफ़ते से थोड़ा ज़्यादा लगएगा हो सकता है दो हफ़ते लग जाएगे तो दो हफ़ते में बिल्कुल clarity आ जाएगी यह case ऐसा नहीं है कि यह खुलेगा नहीं यह clear हो जाएगा अगर accidental है तो accidental mischief है तो mischief crime है तो crime यह लेकर निकल के आ जाएगा पूरा हाँ जी लेड़ी को बलाया लेड़ी से बात की है पूरी detail में समझा है और सबी लोगों ने समझा specialist को भी आज काफी मजबूती से समझा और साइटी को भी आज काफी समझ में आया उसके साथ क्या बात की गई वो आपके साथ share नहीं हो सकती media में क्योंकि वो गलत हो जाएगा तफ्तीश के लिए साब से गलत हो जाएगा और lady के साब से भी गलत हो जाएगा और सारे एंगल चेक करके और फिर नतीजे पर पहुंचो कच्छी बात हो जाती है लगता नहीं है कोई ऐसा अभी नहीं लग रहा लेकिन और भी सभी लोगों से बात की है तो लग नहीं रहा है क्योंकि जिस तरीके से वहां जो जितने लोग बैठे हैं जहां कि यह गटना ह सारी लेडीज जितने वी हैं वो सभी आसपास वहीं बैठी हुई हैं तो वो लग नहीं रहा मेरे को लेकन फिर भी मै नहीं पहले नहीं कि मैं जजमंट नहीं दे रहा हैं और आप भी मेरे से ऐसे सवार नम पीछो कि जिस में कोई जजमंट की जरुवत पढ़ रही हो इसमें ये है कि जो है अगर कहीं कोई किसी भी तरीके का निकलेगा मैंने जो बोला है कि सारे अंगल देखेंगे और सारे अंगल देखकर के फिर आएगा पुरा ठीक है जैसे आपको पहले बताया गया था कि मामले की सम्वेदन शीलता को देखते हुए हमने इसमें एक साइटी का गटन किया है डी एसपी हेड़कॉर्टर और सी ए ये साइपर सेल और एसेट चो जो हैं उसमें मेंबर्स हैं और परसनली मेरे दवारा उसको सूपरवाइस किया जा हैं उनको सबको हमने कलेक्ट किया और जो सी सी टेव फोटेजर्स हैं उसका भी हमने अनलेसिस किया और प्रॉपरली एसपर रूल एंड लॉव हमने उसको फाइल पे लिया और जो हमारे सबसे इंपॉर्टन चीज है कि इसके अंदर जैसे आप आज डी जी प्रिजन दोवा कि मुएना किया गया है तो उसमें आने वाले दिनों में मुझे अमीद है कि इसमें हमें काफी जिसे नहोंने बताया कि हफते दस दिन के अंदर एक्जैक्ट जो ट्राजेक्टरी थी जो उस बॉलिट ने फॉलो की उसके बारे में कुछ ना कुछ हमारा सपश्ट हो जाएग जो एक्जैक्ट डीटेल्स हैं कि किस में क्या हो रहा है वो तो मैं भी केस की रिवील नहीं कर पाऊंगा लेकिन डेफिनिटली सारे की सारी सीची फुटेज़ जो है टोटल जतने कैमरास हैं वो हमने रिकॉर्ड पे ले ली हैं और उसका जो मौइना है वो हमने काफियत तक कर भी लिया है सीन को जो रीख्रीएट है हमने पहले भी किया था और आज हमने जो विक्टिम है क्योंकि वह पहले हॉस्पिटल में एड्मिटेड थी तो आज स्पेशल उसको परमेशन लेके और डॉक्टर की प्रेजंस के अंदर आज दुबारा पूरे सीन को और उससे भी काफी पहलू जो है वो क्लारिफाई हुआ है चार्जिन की चार्ज में ज़्यादर सम्भवना देखिए कुछ भी इस अभी इस टाइम पर स्पष्ट करना जल्दबाजी होगी हमें मेरा ख्याल बेटर है कि एक बार जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं उनकी पूरी जो हमने बुलिट हमने रिकावर किया जो सबसे इमपॉर्टन्ट एविडेंस है तो उसको जब वो एनलसेस कर लेंगे तो उसके बाद ही इसको इस पष्ट किया जासकिए बुलेट रिकावर किये, कितने अमेंट किये, पिस्टूल किये, असलार किये बिकाँ चलाएंगे? देखिए, वो मैंने आपको पहले ही बताया कि, वो फसल उसको हमने बलंदा बना के भीज़ जा है, तो वो वहाँ पे जब एनलेसिस करेंगे, तो उसके बाद ही वो क्लारिफाई और उसकी पुष्टी तब ही हो पाएगी, अभी हमारे जो लोकल, हमारे पुलिस के एक्सपोर्ट्स हैं, आर्मरर हैं, उनकी दवारा से कुछ प्रिलिम्नरी जांच की गई है, लेकिन जो पुकता और फाइनल वर्डिक्ट होगा, वो नहीं दवारा दिया जाएगा.